Hello students, तो कैसे हैं आप सभी। आज की video में आप सबके लिए लेके आ चुके हैं management principle and application के प्रीवियस ईयर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें सबसे पहले आपको सिलेबस समझाया जाएगा कि आखिरकार आपको पढ़ना क्या है। उसके बाद आपको पेपर पैटर्न दिखाया जाएगा, जिसमें आपको समझ आएगा कि हाँ क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, डायरेक्ट पूछा जाता है, इनडायरेक्ट पूछे जाते हैं, सिचुएशन बेस्ड पूछे जाते हैं, कि आखिरकार क्वेश्चन का पेपर पैटर्न कैसा आता है। चलिए फिर video आगे बढ़ाते हैं। अगर आज चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते हुए और video को लाइक करते हुए जरूर जाएगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। आज के video का टॉपिक होने वाला है management principle and application. देखिए, जो आपको management principle and application में पढ़ना है वो आपकी पाँच यूनिट होने वाली है। सबसे पहले management principle and application के बारे में इंट्रोडक्शन होने वाला है, सेकंड आपकी प्लानिंग होने वाली है, थर्ड होने वाली है आपकी ऑर्गेनाइजेशन, और फोर्थ होने वाली है स्टाफिंग एंड डायरेक्टिंग, और फिफ्थ आपकी होने वाली है कंट्रोलिंग। ये पाँच यूनिट में आपका पूरा complete management principle and application का जो आपका सब्जेक्ट है वो ख़त्म करने वाले हैं। अब चलिए इनके थोड़े सब पार्ट्स भी आपको दिखा देते हैं। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपको इसके बाहर कुछ नहीं पढ़ना है। सबसे पहले मीनिंग और इंपॉर्टेंस क्या है, coordination mechanism in organisation, neo classical and modern construction, आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इससे बाहर आपको कुछ नहीं पढ़ना है। मैनेजरियल फंक्शंस क्या होते हैं, मिंट्सबर्ग क्या है, लेवल्स एंड कॉम्पिटेंसी कॉम्पिटेंसीज क्या है उसके अंदर। प्लानिंग में आ जाइए, प्लानिंग में ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव क्या है, setting, decision making, environment, planning, strategy, meaning and elements of environment of business firm, micro, meso, macro, industry structure, business level strategic planning. Third आ गई आपकी ऑर्गेनाइजिंग, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, traditional, modern, comparative suitability and charges over time, formal informal organisation interface. Fourth आपकी आ गई डायरेक्टिंग कंट्रोलिंग, मोटिवेशन पढ़ना है इसमें, importance and factors affecting motivation, leadership, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये छपते हैं पेपर में। लीडरशिप क्या होती है, इफेक्टिव लीडरशिप और लीडरशिप स्टाइल्स क्या होते हैं, principle of controlling, planning, organisation, directing and controlling, performance, controlling functions क्या है, मेजर्स ऑफ कंट्रोलिंग क्या है, and accountability of for performance क्या है। और लास्ट आपकी यूनिट होने वाली है salient development and contemporary issues in management, जिसमें आपको पढ़ना होगा मैनेजमेंट चैलेंजेस क्या है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के, फैक्टर्स कौन कौन से हैं, एंटरप्रेन्योरशिप एंड इनोवेशन क्या है, वैल्यूज एंड एथिक्स क्या है, holistic purpose and measure of performance. ये तो आपके पूरा होने वाला है आपका जो आपका सिलेबस है, आपको सब पॉइंट्स में समझ में आ गया होगा। आप video को पीछे करके पूरा सिलेबस समझ सकते हैं। अब चलते हैं प्रीवियस ईयर पेपर पैटर्न पे, देखते हैं 2018 का आपके लिए प्रीवियस ईयर लेके आ चुके हैं। अगर उसके आगे का देखते हैं 2019, 20, 21 का, उस टाइम ओ बी हुआ था तो आपको उस टाइप का नहीं देखना है। आपको देखना है जो ऑफलाइन मोड पे लिया जाता है 75 मार्क्स का, जिसमें आपको तीन आवर्स का टाइम मिलने वाला है और आपको दो मोड में आप अपना आंसर लिख सकते हैं, इंग्लिश या हिंदी, पर आपको एक मोड में आपका पूरा आंसर लिखना होगा। सारे क्वेश्चंस करने कंपलसरी है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में सबसे पहले आपको सिचुएशन बेस्ड दिखेगा management principle application में, जिसमें आपको सबसे पहले थ्योरी दी होगी एक पैराग्राफ में और उसी के हिसाब से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ऐसा जनरल मैनेजर मतलब एक सिचुएशन बेस्ड है, आपको एक सिचुएशन दे दी कि अगर आप ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग होते तो आप इसके स्टेज को कैसे डील करते, what step should be initiated to ensure the success of this joint venture. अब आते बी पार्ट पे सर क्वेश्चन वन पे, planning is meaningless without control and control is aimless without planning.
प्लानिंग को ही कंट्रोल के बिहाफ पे बोला है और कंट्रोल को ही प्लानिंग के बिहाफ पे, तो इसके बारे में आपको लिखना है। आप अच्छे से पूरी थ्योरी पढ़िएगा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये पेपर पैटर्न समझना है। अब चलते हैं इसके ए पार्ट पे, देख सकते हैं पूरा है, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ये इसका बी पार्ट है कि success of the joint venture, SWOT क्या होता है, strength, weakness, opportunity and threats. Discuss various techniques of control as may as lead by industrial enterprise. अब इसके अलग क्वेश्चन में ये पूछा गया है तो आप ये अच्छे से लिखिएगा। कंट्रोलिंग टेक्निक्स क्या क्या होती है, पर्सनल ऑब्जेक्टिव, स्ट्रेटेजिक रिपोर्ट्स, ये तो हो गई आपकी। ब्रेक इवन एनालिसिस, आपको ऐसे डायग्राम बना के भी अच्छे से आना है ताकि आपको अच्छे से अच्छे मार्क्स गेन हो सकें। ये हो गई आपकी बात। मॉडर्न टेक्निक्स ऑफ कंट्रोलिंग क्या होती है, आर ओ आई वगैरह, रेशियो एनालिसिस, टर्नओवर रेशियो, ये हो गया आपका क्वेश्चन। क्वेश्चन सेकंड पे आते हैं, management is the art of muddling through the situation, comment upon the statement while discussing the features of contingency approach, इसके बारे में बताइए। बी पार्ट पूछा गया, management is the effective utilization of human and material resources to achieve the enterprise objective, comment कीजिए इसके ऊपर। ये क्वेश्चन हो गए। देखिए इसी टाइप के आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं मैनेजमेंट के ऊपर लेके, इसमें एक या दो क्वेश्चन आपके ऐसे पूरे डायरेक्ट भी फंस सकते हैं, तो आप इन जो पेपर बता रहे हैं उसको अच्छे से पढ़ के जाइएगा, उसके साथ जितनी भी थ्योरी है वो अच्छे से पढ़ के जाइएगा। ये नहीं सिर्फ आप डिफाइन पढ़ के जाएँ, क्योंकि वहाँ पे आपको मटेरियल पूरा पूरा लिखना पड़ेगा। इसके चॉइस में दे रखा है, देख लीजिएगा क्वेश्चन। ये आपका क्वेश्चन सेकंड है। अब आते हैं आप क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। Delegation provides the means where a manager multiplies himself. Delegation वाला क्वेश्चन रट लीजिए, इसके ऊपर कुछ ना कुछ आपको पूछा ही जाएगा डेलीगेशन के ऊपर। ये क्वेश्चन ऐसे है जो छपते हैं हमेशा। फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन क्या होता है इसके बारे में अच्छे से पढ़िएगा। शॉर्ट नोट ये भी काफ़ी बार से रिपीट हो रहा है दो तीन साल से, तो आप इससे अच्छे से पढ़ सकते हैं। इसी के चॉइस में क्या देखा है, रोड नोट्स में, शॉर्ट नोट में मैट्रिक ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है, नेटवर्क स्ट्रक्चर क्या होता है। और ये पार्ट है what problems are created by informal groups of the organisation, how should management deal with such groups. ये तो हो गया आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। पांच क्वेश्चन आने वाले हैं जैसा कि आप सबको पता है। Write detail notes on any two. SWOT क्या होता है जो अभी आपको बताता है, स्ट्रेंथ वीकनेस जो अभी ऊपर से उप समझाया था आपको। बीसीजी मैट्रिक्स क्या होती है, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग क्या होती है, और इसी के ऊपर आपको पूरा थ्योरी लिखनी है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। पंद्रह नंबर के तीन दे दिए, पाँच पाँच नंबर के आराम से दो दो पेज भर के आएंगे तो आपके पंद्रह नंबर आपके पास होंगे, पर आपको अच्छे से पढ़ना होगा तभी आपके शॉर्ट नोट के आप मार्क्स गेन कर सकते हैं। इसी के चॉइस में क्या दे रखा है, डिसीजन सपोर्ट सिस्टम क्या होता है, डिफरेंस बताइए डिसीजन सपोर्ट सिस्टम और मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के बीच में। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ। अच्छे से थ्योरी भी पढ़ लीजिएगा, आपको थ्योरी भी शो कर देते हैं धीरे धीरे, आप इसे भी पढ़ सकते हैं। अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन पे जो कि होने वाला है question number fifth. Write short note on any three. कोई भी तीन पर कर सकते हैं, चार दिए हुए। इनफॉर्मल कम्युनिकेशन क्या होती है, क्रिटिकल पाथ मेथड क्या होता है, मैनेजर ग्रिड क्या होता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या होता है। अगर आपने इसके ऊपर अच्छे से समझ रखा और थ्योरी पढ़ रखी है और उनके एग्जाम्पल और ये वर्क कैसे करते हैं तभी आप मार्क्स गेन कर पाएंगे। अगर सिर्फ आप उनको मतलब पता होगा तो आप इतने मार्क्स नहीं गेन कर पाएंगे, क्योंकि सिर्फ डिफाइन से आपको मार्क्स नहीं मिलने वाले हैं। या आपको पाँच पाँच नंबर के लिखने पड़ेंगे तो दो पेज आपको हर शॉर्ट नोट में भरना ही पड़ेगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। इसके चॉइस में क्या रखा है ये देख सकते हैं, सिचुएशन सीधे ये जो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है ये भी काफ़ी बार छपते हैं। Leaders are born and not made, इसके ऊपर कमेंट कीजिए। Theory Z is a comprehensive philosophy of management, elucidate this statement, इसको अच्छे से एलिब्रेट कीजिए। देखिए जो ए पार्ट इसका लीडरशिप, तो इसके स्टेटमेंट बेस्ड वाले के आपकी अच्छे से थ्योरी पढ़ लेनी है आपको। देख सकते हैं जो आपका लास्ट क्वेश्चन है वो यहाँ पे इतनी बड़ी थ्योरी आपको लिख के आनी होगी। अगर आपको उसका मीनिंग पता है तभी आप इतना लिख पाएंगे। चलिए फिर VIDEO को यहीं ख़त्म करते हैं। इसके ऊपर नोट्स एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ जल्दी लाई जाएगी। तो बस VIDEO को लाइक करते हुए और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिएगा, ताकि जब भी VIDEO अपलोड हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आए। चलिए फिर VIDEO को यहीं ख़त्म करते हैं।